Good morning student. Today we will learn about the living and Non living things. तो इसके अंदर हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे कि जो लिविंग थिंग्स होते हैं वो किस तरीके के होते हैं। तो सबसे पहले है be able to determine whether something is living thing और Non living things, और learn and understand the six main characteristics of the living things. First characteristic of living thing, the first characteristic of living thing is that they are all composed of cell. जो लिविंग थिंग्स होती हैं वो किससे बनी होती हैं? सेल से बनी होती हैं। Cell are the itsy bitsy puzzle pieces that make up all living things. Cell से ही क्या होते हैं, जितने भी लिविंग सेल्स होती हैं वो सारे बनते हैं। छोटे छोटे सेल होते हैं, वो जो सेल आपस में कंपोज हो जाते हैं उससे टिश्यू बनते हैं, और टिश्यू टुगेदर क्या बनाते हैं? ऑर्गन, और ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम को जब हम ज्वाइन करें तो वो क्या बन जाता है? एक लिविंग थिंग बन जाता है। देन हमारे पास है the second characteristic of the living thing is organisation. All of the little cell that come together to make living thing do so in the specific order. For example, group of muscle cell come together to form our muscle. यानी जो मसल के सेल हैं वो आपस में ज्वाइन होके क्या बना देंगे? मसल सेल बना देंगे। उसके बाद है हमारे पास यूज़ एनर्जी। जितनी भी लिविंग थिंग्स होते हैं वो क्या करते हैं? एनर्जी का यूज़ करते हैं। Animal and human eat food to obtain their energy, और वो एनर्जी उनको कहाँ से मिलती है? खाने से मिलती है, यानी कि जो खाना वो खाते हैं। प्लांट भी क्या एक लिविंग थिंग्स है, और प्लांट को भी क्या चाहिए? खाना चाहिए, और उसको भी क्या चाहिए? एनर्जी। तो वो अपनी एनर्जी, यानी जो प्लांट अपना खाना कैसे बनाते हैं, वो with the help of the sunlight. वो क्या करते हैं? फोटोसिंथेसिस करते हैं। फोटोसिंथेसिस के अंदर देखो क्या चाहिए, एक तो सन की लाइट चाहिए, एक ओ टू चाहिए, एक क्लोरोफिल चाहिए और एक सी ओ टू चाहिए। सॉरी, ओ टू की जगह पे सी ओ टू चाहिए और वाटर चाहिए। तो इनकी हेल्प से ये क्या करते हैं, प्लांट फोटोसिंथेसिस करते हैं और अपना खाना बना लेते हैं, और बना के उस खाने को कहाँ स्टोर करते हैं? लीव्स पे स्टोर कर लेते हैं। अ, और उसके बाद क्या है, ये अपनी बॉडी को मेंटेन भी करते हैं। जो लिविंग थिंग्स होते हैं वो क्या करते हैं, अपनी बॉडी को मेंटेन भी करते हैं, है ना। Respond and adapt to their environment, respond भी करते हैं, है ना। फॉर एग्जांपल, जैसे हम उनको टच करते हैं या हम उनको मारते हैं तो उनको क्या होता है, फील होता है ना। तो फील वाली जो बिहेवियर है वो लिविंग थिंग्स के अंदर होता है, जो नॉन लिविंग होते हैं उनके अंदर नहीं होता है। अडेप्ट टू देयर इन्वायरमेंट, यानी कि वो अपने इन्वायरमेंट के साथ एडजस्टमेंट करते हैं ना। जैसे गर्मियों में गर्मी रहती है तो उसके साथ एडजस्टमेंट करना, सर्दियों में सर्दी रहती है तो उसके साथ एडजस्टमेंट करना, यानी वो क्या कर लेते हैं, अडप्टेशन। नेक्स्ट हमारे पास है living thing is that all living things grow. जो लिविंग थिंग्स होती है उन वो क्या करती है, ग्रो करती है, यानी उनका जो साइज़ है वो क्या होता है, बढ़ता जाता है, लेकिन एक पीरियड के बाद वो साइज़ क्या होता है, रुक जाता है ना। तो जो जितने भी लिविंग थिंग्स है वो क्या करते हैं, ग्रो करती हैं। उसके बाद दे प्रोड्यूस All living thing needed to reproduce to survive. जितनी भी living things हैं वो क्या करती हैं, अपने ही तरह की थिंग्स को रिप्रोड्यूस करती हैं ताकि ये चीज़, ये जो जनरेशन है वो आगे कंटिन्यू चल सके। Non living and living things, living things non living things हो गया, जैसे प्लांट लिविंग हो गया, फुटबॉल Non living हो गया, फ्लावर लिविंग हो गया। क्लियर? तो living things and non living things हो गई। Cell organisation, energy, homeostasis, growth, reproduction. तो ये आपका होमवर्क है।